Hello friends, welcome back to my YouTube channel Sweet Moment. I am here with new part of after marriage. तो फ्रेंड्स, कल मैंने आप लोग के साथ एक न्यू फैनफिक शेयर किया था जो आप लोग को काफ़ी पसंद आया था और आज मैं आप लोग के साथ उसका न्यू पार्ट शेयर कर रही हूँ। कल मैंने आप लोग को बताया था वांगीबो और जोजान के बीच में एक छोटा सा आर्ग्यूमेंट हो रहा था क्योंकि ईवो वर्क की वजह से डेली घर लेट आता था और जियोजान अपना टाइम उसके साथ स्पेंड करना चाहता था, पर उसके वर्क की वजह से ये पॉसिबल नहीं था। ईबो फाइट करके घर के बाहर चला जाता है और वो जियो जान की कोई बात नहीं सुनता। जियो जान फिर से घर में अकेला रह जाता है और सोचता है कि मैं भी वर्क करके अपना टाइम पास करना चाहता हूँ, पर मेरा हस्बैंड मुझे वर्क नहीं करने देता क्योंकि उसे लगता है कि मैं इस तरीके से टायर्ड हो जाऊँगा। ईबो ने मुझसे प्रॉमिस किया था कि वो मुझे इस वर्ल्ड का सबसे हैप्पीएस्ट पर्सन बनाना चाहता है। मैं इस बड़े से घर में बिल्कुल भी हैप्पी नहीं हूँ क्योंकि मुझे यहाँ पर बहुत ज़्यादा लोनली फील होता है। मैं एक छोटे से घर में भी हैप्पी रह सकता हूँ अगर ईबो मेरे साथ हो। ये सारी चीज़ें सोचने के बाद जियोजान सोचता है कि वो अपना टाइम कैसे पास करे। तभी उसके माइंड में एक आइडिया आता है कि क्यों ना वो अपना टाइम पास करने के लिए पेपर क्रेन्स बनाए, जो कि वो ईबो के साथ अपनी कॉलेज टाइमिंग में बनाया करता था जब वो दोनों डेटिंग कर रहे थे। जियोजान का पूरा दिन वो पेपर क्रेन्स बनाने में चला जाता है और इवनिंग का टाइम आ जाता है। इसके बाद वो अपने और अपने हस्बैंड के लिए कुक करता है और डिनर करने के बाद अपने हस्बैंड का फूड टेबल पर रख के और वहाँ पर एक नोट रखने के बाद चला जाता है क्योंकि उसे पता था अपने हस्बैंड के वेट करने का कोई फ़ायदा नहीं है। आज की स्टोरी स्टार्ट करते हैं। वांगीबो रात में ग्यारह बजे अपने घर के डोर नॉब को साइलेंटली टर्न करता है, पर फिर भी उसकी क्रैकिंग वॉइस पूरे साइलेंट हाउस में छा जाती है। फिर वो धीरे से अपने घर में एंटर होता है। ये ऑब्वियस था कि उसका हस्बैंड अभी तक सो चुका है। इसके बाद वो किचन में एंटर होता है। अपनी टाई को लूज़ करने के बाद वो अपना सारा सामान चेयर पे रखता है और टेबल पे देखता है जहाँ उसका फूड नीटली रखा हुआ था और उस प्लेट पे एक नोट रखा था जिसमें जियो जान की राइटिंग थी। वो उस नोट को उठा के रीड करता है और स्माइल करता है। इसके बाद वो उस नोट को एक डायरी में रख देता है जहाँ उसने जियो जान के सारे नोट्स को कलेक्ट कर रखा था। इसके बाद ईबो साइलेंटली अपना फूड खाने लगता है। इस लार्ज हाउस में अलोन होना उसे बहुत ज़्यादा बोर फील कर रहा था। ईबो सोचता है कि इसीलिए जियो जान हमेशा उसे कंप्लेन करता है कि उसे इस बड़े से हाउस में अकेले रहना पसंद नहीं है, पर ईबो अपने हस्बैंड को टायर करना अफोर्ड नहीं कर सकता था, इसलिए वो उससे सिटी में वर्क करना अलाउ नहीं करता था। ईबो सोचता है कि बहुत टाइम हो चुका है जब से उन दोनों ने एक साथ डाइनिंग टेबल पर बैठकर पीसफुली डिनर किया हो। काश वो अपने वर्क से कोई ब्रेक ले पाता और अपने लवली हस्बैंड के साथ अपना कुछ टाइम स्पेंड कर पाता। डिनर करने के बाद वो अपने प्लेट को वॉश करता है और मेन डोर को लॉक करने के बाद दोबारा से घर में एंटर होता है। तभी उसे स्टेयर्स पे किसी के फुटस्टेप्स सुनाई देते हैं। जब वो स्टेयर्स की तरफ देखता है तो वहाँ पर उसका हस्बैंड Yizhan था, जो कि अपनी आईज़ को रब करते हुए स्टेयर्स से नीचे आ रहा था। वो अभी भी थोड़ा सा स्लीपी था और ईबो को आवाज़ देता है, ईबो। ईबो सोचता है कि डोर नॉकिंग की वॉइस से Yizhan की नींद खुल गई होगी। वो कहता है, हाँ मैं यहाँ हूँ। फिर वो Yizhan के पास जाता है और उसे टाइटली हग कर लेता है। फिर उसके लिप्स पे किस करता है। Yizhan वांगीबो की बॉडी पे लीन हो जाता है और उससे पूछता है, ईबो क्या तुमने डिनर कर लिया है? उसकी वॉइस अभी भी थोड़ी सी स्लीपी थी, जो ईबो को बहुत ज़्यादा एडोरेबल लग रही थी। ईबो कहता है, हाँ thank you. इसके बाद वो Yizhan को अपने बेडरूम में ले जाता है और इमीडिएटली अपने क्लॉथ्स चेंज करने के बाद Yizhan के साथ बेड पे लेट जाता है। Yizhan कहता है, कल तुम मेरे साथ ब्रेकफास्ट करना। ईबो सोचता है कि शायद ये पॉसिबल नहीं हो पाएगा क्योंकि उसे ऑफिस अर्ली मॉर्निंग जाना होता है, पर वो अभी कोई आर्ग्यूमेंट नहीं करना चाहता था, इसलिए वो Yizhan से सिंपली कह देता है, ऑल राइट। Yizhan बहुत ज़्यादा स्लीपी था, इसलिए वो सिर्फ रिस्पॉन्स में हूँ कहता है और इसके बाद दोनों सो जाते हैं। कभी-कभी जब वांगीबो घर पे लेट आता था और Yizhan उसका वेट करता रहता था तो ईबो को बहुत ज़्यादा वार्म और लाइट फील होता था। पर कभी-कभी जब Yizhan ऑलरेडी सो चुका होता था तो वो साइलेंसली अपना डिनर करने के बाद बेड पे सो जाता था। और कभी-कभी रॉस केसेस में वो दोनों आर्ग्यूमेंट करते थे और अलग-अलग बेड पे सो जाते थे। पर आज की नाइट गुड वन थी क्योंकि Yizhan उससे अब ज़्यादा एंग्री नहीं था और वांगीबो भी अब उससे एंग्री नहीं था। होपफुली कल का डे आज से बेटर जाए। मॉर्निंग में जब Yizhan उठता है तो उसका बेड एम्प्टी था और उसका हस्बैंड उसके आसपास कहीं भी नहीं था। अर्ली मॉर्निंग में ही Yizhan का मूड ख़राब हो जाता है क्योंकि उसने आज अपने हस्बैंड के साथ ब्रेकफास्ट करने का डिसाइड किया था, Yizhan बेड से उतरता है और अपने बनी स्लीपर्स पहनता है। इसके बाद वो नाइट स्टैंड के पास एक नोट देखता है। उस नोट में लिखा था, सॉरी, आज मुझे वर्क के लिए अर्ली मॉर्निंग जाना पड़ा, मुझे एक इमरजेंसी कॉल आ गया था, रात में मिलते हैं। उस नोट को पढ़ने के बाद Yizhan को और भी ज़्यादा गुस्सा आने लगता है और वो उस नोट को डस्टबिन में डाल देता है। Yizhan खुद से ही कहता है, आई थिंक ये इस वीक का सिक्स्थ नोट है और ये कहने के बाद वो डाउन स्टेयर जाने लगता है। हॉल में आने के बाद Yizhan अपना मॉर्निंग रूटीन स्टार्ट कर देता है। वो पहले ब्रेकफास्ट बनाता है और अलोन ब्रेकफास्ट खाता है। इसके बाद वो सारे डिशेस क्लीन करता है। फिर वो पेपर क्रेन्स कंप्लीट करने की कोशिश करता है। थोड़ी देर रेस्ट करने के बाद वो खड़ा होता है और अपने गार्डन में चला जाता है। जब सॉफ्ट एयर उसे अपने चेहरे पे फील होती है तो वो थोड़ा सा रिलैक्स और काम हो जाता है। उसके बाद वो अपने गार्डन के एक मेपल ट्री के पास जाता है। उसके बाद वो उस ट्री की साइडों में फ्लोर पे बैठ जाता है और उस ट्री के ट्रंक से टिकने के बाद एक गाना गुनगुनाने लगता है। कुछ टाइम बाद वो उसी पोजीशन में सो जाता है। ये ट्री यहाँ पर तब से है जब उन लोगों ने इस प्लॉट को घर बनाने के लिए ख़रीदा था। वांगीबो इस ट्री को कट करना चाहता था ताकि यहाँ पर ज़्यादा स्पेस हो जाए, पर Yizhan ने इमिडिएटली उसे इस पेड़ को काटने से मना कर दिया था। और अब जब उसे ये बात याद आ रही थी तो उसे याद आता है कि उसने इस ट्री पे कुछ लिखा था। वो इमीडिएटली अपनी आंखें ओपन करता है और खड़ा हो जाता है और अपने पैंट्स को अपने हाथ से क्लियर करने के बाद वो उस पेड़ की तरफ देखने लगता है। लगभग तीन मिनट के बाद Yizhan को उस पेड़ पे वो वर्ड मिल जाता है जिसे वो ढूंढ रहा था। वो वर्ड Yizhan के सिर से थोड़ी सी ऊंचाई पे लिखा हुआ था। उस वर्ड को देख के उसके फेस पे एक स्माइल आ जाती है। वहाँ वन फोर थ्री एट लिखा हुआ था। फिर Yizhan खुद से ही कहता है, तो तुम इस पूरे टाइम यहीं पे थे। और फिर वो उस वर्ड पे अपनी उंगली फेरने लगता है। Yizhan गैस करता है कि वांगीबो ने इसे कभी भी नहीं देखा होगा। ऐसे भी उसके पास टाइम ही कहाँ होता है कि वो गार्डन में आए और Yizhan के साथ अपना कुछ टाइम स्पेंड करे। इसके बाद Yizhan वापस से अपने घर में चला जाता है और उन पेपर क्रेन्स को कंप्लीट करने लगता है। आफ्टरनून में चार बज रहे थे और सरप्राइजिंगली आज वांगीबो घर पे जल्दी आ गया था। वो घर में एंट्री होते ही बोलता है, I am home. और ये सुनते ही Yizhan तुरंत अपने किचन से बाहर आ जाता है और देखता है कि उसका हस्बैंड डोर पे खड़ा था।
वो तुरंत ईबो के पास जाता है और उसे टाइटली हग कर लेता है। उसे बहुत ज़्यादा हैप्पी फील हो रहा था। जियोजान पूछता है, आज तुम इतने अर्ली कैसे आ गए? वांगीबो कहता है, आज मैंने अपना वर्क अर्ली कंप्लीट कर लिया था, इसलिए मैं घर जल्दी आ गया। फिर वो अपनी नोज़ को जियोजान के नेक में रब करने लगता है। जियोजान कहता है, स्टॉप दिस, मुझे गुदगुदी हो रही है, और वो लाफ करने लगता है। जियोजान सोचता है कि काश हमेशा सारी चीज़ें ऐसे ही होती, उन दोनों के बीच कोई फ़ाइट नहीं होती, कोई आर्ग्यूमेंट नहीं होता और मोस्ट इम्पॉर्टेंट उन दोनों के बीच कोई ब्रोकन फीलिंग्स नहीं होती। फिर जियो जान ब्राइटली स्माइल करते हुए कहता है कि अब तुम घर पे जल्दी आ गए हो तो मुझे कुकिंग करने में मेरी हेल्प करो, और वो वांगीबो का हाथ पकड़ के उसे किचन की तरफ ले जाने लगता है। ईबो कहता है, ठीक है, पर इस बार कोई स्पाइसी फूड नहीं। ये सुनते ही जियो जान फिर से लाफ करने लगता है और वांगीबो को जियो जान का ये लाफिंग साउंड म्यूज़िक की तरह लग रहा था। तो फ्रेंड्स, I know कि वीडियो छोटी है बट मैंने आप लोग के साथ एक पार्ट शेयर किया है। ये स्टोरी एक्चुअली काफ़ी छोटी है, इसमें ट्वेल्व पार्ट्स हैं ओनली, और कल मैंने एक पार्ट शेयर किया था, आज मैंने सेकंड पार्ट कंप्लीट शेयर किया है। तो अगर मैं थर्ड पार्ट या फोर्थ पार्ट पे शेयर करती वीडियो बड़ी करने के लिए तो गाइस ऑब्वियसली ये बहुत जल्दी स्टोरी कंप्लीट हो जाएगी। और मेरे पास उतना टाइम भी नहीं था क्योंकि आज नवरात्रि का लास्ट डे है, तो यार मेरे घर के आसपास बहुत ज़्यादा म्यूज़िक बज रहे थे और मैं वीडियो रिकॉर्ड नहीं कर पाई थी जल्दी, इसलिए आज मेरी दोनों वीडियो लेट भी हो गई और ये वीडियो थोड़ी सी छोटी भी है। तो आई होप आप लोग समझेंगे और वीडियो अच्छी लगी हो तो like this video and subscribe my channel. Bye bye, take care.